नमस्कार साथियों, मैं सचिन शर्मा, Antevasi Academy में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो इसी के साथ हम लोग आपके सेशन की शुरुआत करते हैं। जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है second phase of revolutionary movement. हम लोग रिवोल्यूशनरी मूवमेंट को दो फेज में डिवाइड कर चुके हैं, first phase and second phase. First phase के इससे पहले तीन वीडियो आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा तो जाके उसे देख सकते हैं। ठीक, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं SECOND PHASE। ये जो SECOND PHASE है ये बेसिकली कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग, ये जो SECOND PHASE का मूवमेंट है ये हम लोग यहाँ से 1920 के बाद से स्टार्ट करते हैं। ओके, ये और जो फर्स्ट फेज है वो लगभग 1920 के पहले की कहानी है। ओके, अब ये जो SECOND PHASE है इसको स्टार्ट करने से पहले मैं बता देता हूँ कि आज का जो सेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के सेशन को सही तरीके से आपको समझ में आए इसलिए हम लोग ने आज के सेशन को तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है। पहला ये कि आपको ये डिटेल में कुछ इस तरीके से मिलेगा। दूसरा, इसी के बाद हम लोग ने इसी टॉपिक से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वन लाइनर क्वेश्चन रखे हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, और फिर इसी से रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर आए हुए क्वेश्चन हैं वो एमसीक्यूज हैं। ओके, तो लास्ट तक देखिएगा, मोस्टली ज़्यादातर चीज़ें आपको 80-90% चीज़ें क्लास में ही याद हो जाएंगी। अब बात करते हैं कि जो सेकेंड REVOLUTIONARY MOVEMENT है इस पे बात करते हैं। सेकेंड REVOLUTIONARY MOVEMENT 1920 के बाद से लगभग स्टार्ट होता है। 1920 में हम लोग देखते हैं कि गांधी जी एनसीएम लेके आए थे, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ओके, फिर क्या होगा, चल रहा था बढ़िया, सक्सेस हुआ, लेकिन 1922 में हम लोग देखते हैं कि चौरी चौरा इंसिडेंट हो जाता है और चौरी चौरा इंसिडेंट में वायलेंस होने की वजह से गांधी जी क्या कर लेते हैं, इसे विड्रॉ कर लेते हैं। अब बहुत सारे जो यंग लीडर, यंग लीडर जो कांग्रेस से जुड़ गए थे उन सभी को इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, हर्ट होते हैं कि गांधी जी ने क्या किया है, नॉन कोऑपरेशन विड्रॉ कर लिया है, ये सारी चीज़ें। और अब वो इस चीज़ को मान लेते हैं कि आज़ादी का एक ही मात्र तरीका है, वो क्या है, वॉयलेंस है। और बहुत सारे लीडर क्या करेंगे, इस रिवोल्यूशनरी फेज को लीड कर रहे होंगे। ठीक, जिनमें से सचिंद्र सान्याल है, रामप्रसाद बिस्मिल है, सूर्य सेन है, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, ठीक, और रामप्रसाद बिस्मिल, ये सारे वो फेमस लीडर हैं जिन्होंने क्या किया है, इस SECOND PHASE में लीडरशिप की है, नेतृत्व किया है। अब जो SECOND PHASE है इसको जब ये स्टार्ट हुआ तो जो सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट जो एक सभा बनी है वो नौजवान सभा है। ठीक, कि ये सारी चीज़ें करेंगे कैसे, तो कोई ना कोई ग्रुप होना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन होगा। ठीक, तो ये ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन कौन सा होगा, तो सबसे पहले क्या होगा, नौजवान सभा बनेगी। अब ये जो सभा बनेगी, जो ऑर्गेनाइजेशन होगा, इनका जो डोमिनेंस एरिया है वो कहाँ होगा, तो इन सभी का जो डोमिनेंस एरिया है वो पंजाब, दिल्ली संयुक्त प्रांत, आज का UP, United Province, Bihar and Bengal, ये इनके क्या है, डोमिनेंट एरिया। मींस यहाँ पे इन सभी का क्या रहेगा, ज्यादा डोमिनेंस रहेगा, जितने भी REVOLUTIONARY MOVEMENT है। और नौजवान सभा पे बात करते हैं कि जो अभी हम लोग ने बात की है, उससे पहले ये देख लीजिए कि ये वो सारे लीडर हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, सचिंद्र सान्याल, सान्याल, और उसके बाद क्या कहते हैं, सूर्य सेन, चंद्रशेखर आजाद एंड सुभाष चंद्र बोस। ठीक, ये सारे वो फेमस लीडर हैं, इनके बारे में अभी जैसा जैसा आता जाएगा वैसा वैसे हम लोग बात करते जाएंगे। ठीक, अब बात करते हैं कि आगे ये जो नौजवान सभा है ये कब फॉर्म हुई। तो नौजवान सभा हम लोग देखते हैं 1926 में फॉर्म हुई है, इनफैक्ट मार्च 1926 में फॉर्म हुई है। कहाँ पे फॉर्म हुई है? तो पंजाब में फॉर्म हुई है। ओके, फाउंडर कौन है? भगत सिंह, छबील दास एंड यशपाल। ओके, फाउंडर कौन कौन है? भगत सिंह है, छबील दास हैं, यशपाल हैं। कहाँ फॉर्म हुई है? पंजाब में फॉर्म हुई है। और कब फॉर्म हुई है? 1926 में, मार्च में। ओके, ठीक, हाँ मैंने अभी बताया कि इनका जो डोमिनेंस एरिया है वो पंजाब रहेगा, यूपी रहेगा, बिहार, बंगाल, यही सब रहेगा। ओके, अब ये जो क्या कहते हैं कि नौजवान सभा है, ठीक है, इसके जो प्रोमिनेंट लीडर, ठीक है, जो एकदम डोमिनेंस पर्सनालिटी थे वो भगत सिंह है। ठीक, इनका बॉर्न 28 सितंबर 1907 को हुआ और 23 मार्च 1931 को इन्हें क्या फांसी दे दी गई है। इनको हम लोग बहुत अच्छे शहीद आजम के नाम से भी जानते हैं, मतलब ये शहीद आजम के नाम से भी फेमस है। अब ये जो नौजवान सभा बनी है इसका उद्देश्य क्या है, एक्टिव मेंबर्स कौन-कौन से हैं, ठीक, इन पे हम लोग बात करते हैं। तो जो इसका मोटो है, ऑब्जेक्टिव है, वो क्या है? तो ऑब्जेक्टिव क्या है, देश के नवयुवकों में देशभक्ति की भावना को क्या करना है, जागृत करना है। ओके, फिर क्या करेंगे, जागृत करके मजदूर और किसानों के राज्य की स्थापना करना है। ठीक, ओके, हम्म, ये इसका क्या हो गया, मेन मोटो हो गया। अब जो इसके एक्टिव मेंबर्स हैं उन पे बात करते हैं। एक्टिव मेंबर कौन है? केदारनाथ सहगल हैं, शार्दुल सिंह, कविश्वर, डॉक्टर भूपेंद्र नाथ दत्त, श्रीपाद अमृत डांगे, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु, जसपाल सोढी, भिंडी दास, यशपाल, ये सारे इसके क्या हैं, प्रोमिनेंट लीडर हैं। ठीक, पूछे जा सकते हैं, ऐसा एग्जाम में आ-, आपसे पूछा जा सकता है कि कुछ ऑप्शंस दे देगा, इनमें से कौन, आ, नौजवान सभा का मेंबर है या कौन नहीं है। ओके, ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। अब जो इसका मोटो है वो सारी चीज़ें क्या है। तो क्रांतिकारी के दूसरे चरण में नौजवान सभा का जो पंजाब में है इसकी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। ठीक, अभी क्या होगा, भगत सिंह का अच्छा खासा इस पे डोमिनेंस है और भगत सिंह ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ है। तो भगत सिंह क्या करेंगे, इन्हीं के साथ, ठीक, लाहौर में लाहौर संघ की स्थापना करेंगे, लाहौर छात्र संघ की स्थापना की जाएगी। ठीक, ओके, एंड रूस के साथ मिलके मित्रता सप्ताह मनाएंगे एंड काकोरी दिवस भी मनाया जाएगा। ठीक, ये सारी चीजें हैं। तो काकोरी दिवस किसने मनाया? नौजवान सभा ने। लाहौर छात्र संघ क्या है? ठीक, तो लाहौर छात्र संघ कहाँ पे, ये नौजवान सभा ने ही क्या किया था, बनाया था भगत सिंह ने। अब लाहौर छात्र संघ है तो लाहौर में ही होगा। ठीक, आगे बात करते हैं। ये जो नौजवान सभा है, हालांकि हम लोग देखेंगे कि नौजवान सभा लास्ट में 1928 में आते आते, ठीक, एचआरए में मिल गई थी और एचआरए जो है वो उसका नाम कन्वर्ट करके एचएसआरए कर दिया गया था। ठीक, इसका जो मेन ऑब्जेक्शन है वो इन्होंने क्या किया है, तो मेन इन्होंने जो काम किया हुआ है वो ये है कि जो साइमन कमीशन आया था, साइमन कमीशन 1927 पे हम लोग देखते हैं कि 1927 में साइमन कमीशन क्या होता है, फॉर्म होता है, एंड 1928 में फेब 1928 में इंडिया आता है। ठीक, जिसका हम लोग अपोज कर रहे थे। अपोज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इस पे सेवन मेंबर्स हैं, वो ऑल सेवन यूरोपियंस हैं, इसलिए यहाँ पे इसका क्या किया जाएगा, अपोज किया जाएगा। नौजवान सभा साइमन का अपोज कर रही थी। ठीक, लगभग जितने भी नॉर्थ इंडिया में या साउथ इंडिया में, अक्रॉस द इंडिया, सभी लोग क्या कर रहे थे उस समय, साइमन कमीशन का अपोज कर रहे थे। ओके, इसी टाइम पे क्या होता है, लाहौर के आसपास पंजाब वाले एरिया में, ठीक, ये लाला लाजपत राय भी इसके अपोज में थे। 1920 के आसपास इनकी एज काफ़ी हो चुकी है और ये लेकिन फिर भी जो यंग है, यूथ है, उनको ये लीडरशिप प्रोवाइड कर रहे हैं। और जो साइमन का अपोज हो रहा है उसमें जो क्या कहते हैं कि एगिटेशन हो रहा है, ठीक, उस पर सबसे आगे लाइन में ये थे लाला लाजपत राय। और क्या होता है कि लाठी चार्ज का ऑर्डर दे दिया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा, उस पर ये घायल हो जाते हैं। और घायल होने के बाद फिर हम लोग देखते हैं कि 1928 में इनफैक्ट सेवन नवंबर सेवन नवंबर 1928 में लाला लाजपत राय की डेथ हो जाएगी। ओके, अब ये डेथ के पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन है? Superintendent of police SP Scott. तो जो ये सभी हैं स्कॉट को मारने के लिए प्लान बनाएंगे, ठीक, बट इत्तेफाक से क्या होता है कि स्कॉट को मारने की जगह प्लान बनाते हैं और मरता कौन है, सैंडर्स मर जाता है। ठीक, तो सैंडर्स को मार देंगे ये लोग। ओके, ये देख सकते हैं सैंडर्स। तो हम लोग देखेंगे कि जो फर्स्ट फेज था, ठीक, फर्स्ट फेज में इस तरीके की भी गलतियां हो रही थी फर्स्ट फेज में भी, कि मारना किसी और को चाह रहे हैं और मार किसी और को दिया है। जैसे किंग्सफोर्ड को मारना था और किसको, जॉन कैनेडी की, ठीक है, बेटी और पत्नी को मार दिया था। सेम यहाँ पे भी वही सारी चीज़ें हो रही हैं। मारना था स्कॉट को, लेकिन कौन मर गया, सॉन्डर्स, ठीक। ये लाला लाजपत राय जिनकी साइमन कमीशन के उस पर अपोज करने में डेथ हो गई थी, ओके। शेरे पंजाब, पंजाब केसरी, इन सभी नामों से जानते हैं इनको। 1928 में इस सभा का हिंदुस्तान में विलय कर दिया गया। बता चुका हूं आपको कि 1928 आते आते नौजवान सभा का विलय किसमें हो जाएगा, एचआरए में। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि नौजवान सभा का जो विलय है वो किसमें किया गया, तो हम लोग बता देंगे किसमें किया गया है, ठीक, एचआरए में। अब समझ लेते हैं कि एचआरए क्या है। तो एचआरए का पूरा नाम है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। कब फॉर्म हुआ है? नौजवान सभा से पहले फॉर्म हो चुका है। नौजवान सभा फॉर्म हुई है 1926 में, लेकिन ये फॉर्म हो गया है कब? 1924 अक्टूबर में। किसने फॉर्म किया है? सचिंद्र नाथ सान्याल के नेतृत्व में। भगत सिंह का इसमें भी इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक, ओके। इसका मोटो क्या है? तो इसका मोटो भी लगभग सेम है, क्रांतिकारी गतिविधियों के माध्यम से क्या किया जाएगा, समाजवादी संघ संघीय गणतंत्र की स्थापना की जाएगी, ओके। मतलब क्रांतिकारी गतिविधियों के माध्यम से क्या करेंगे, आजादी लेंगे, ठीक, ब्रिटिशर्स को यहां से निकालना है। अब ये क्रांतिकारी गतिविधियां कैसे होंगी और <clears throat> विद्रोह कैसे होगा, और ये जो इनका मानना है, इनका मानना ये है कि विद्रोह कैसे होना चाहिए, आर्म्ड रिबेल होना चाहिए, मतलब सशस्त्र विद्रोह करेंगे। इससे क्या होगा, इससे ब्रिटिशर्स को इस तरीके से हटाएंगे। मतलब ये सभी मोस्टली 1917 में जो रशियन रिवोल्यूशन हुई थी उससे बहुत इंस्पायर्ड थे, ओके। 1917 में हम लोग देखते हैं कि रशियन रिवोल्यूशन हुई थी। रशियन रिवोल्यूशन से ये क्या थे, बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे कि जैसे रशिया में हुआ है कि जो जारशाही ख़त्म की गई है, बिल्कुल वैसे ही ये क्या करेंगे, यहाँ से भी ब्रिटिशर्स को क्या कर देंगे, हटा देंगे। अब आगे बात करेंगे कि अब ये जो आर्म्ड रिबेल होगा, ठीक है, जो सशस्त्र विद्रोह है, इसके लिए वेपन्स चाहिए, आर्म्स चाहिए। आर्म्स कहाँ आएंगे, कहाँ से आएंगे, तो आर्म्स को परचेस करने के लिए, मैनेज करने के लिए पैसा चाहिए। अब पैसे के लिए क्या किया जाएगा, काकोरी कांड किया जाएगा, ठीक। अब उससे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि जो एचआरए है उसके एक्टिव मेंबर कौन-कौन है। तो एचआरए के एक्टिव मेंबर राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, अशफाक उल्ला खां, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, राजेंद्र लाहिड़ी एंड रोशन सिंह, ठीक। मैंने बताया कि इनका मोटो क्या है, क्या करना चाहेंगे, ये सभी चीज़ें। अब इन सभी चीज़ों के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए इनको पैसे की ज़रूरत होगी, धन की ज़रूरत होगी। तो पहले इनका प्लान ये था कि जो इंडिया है और इंडिया में जो एलीट क्लास के लोग हैं, इन्हें क्या किया जाए, इन्हें लूटना चालू किया जाए। तो स्टार्टिंग में ऐसा किया भी गया, बट क्या हुआ, इससे एचआरए का जो एचआरए के मेंबर हैं उनका नाम खराब होने लगा। तो भगत सिंह और इन सभी के कहने पे इन सभी चीज़ों को क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया है। और अब दूसरा प्लान ढूंढा गया है कि क्या किया जाए। तो जो राम प्रसाद बिस्मिल है उन्हें ये आइडिया आता है, ठीक, कि क्या किया जाए, ट्रेन को लूट लेते हैं। इस पे ब्रिटिशर्स का जो खजाना है आता जाता रहता था इसी माध्यम से, ठीक। उस समय पे जो कम्युनिकेशन का जरिया है वो ओनली क्या था, ट्रेन था, तो क्या किया जाएगा, यही निकाल लेंगे, ठीक, ओके। अब क्या है, ये सारी वो बातें हैं जो मैं बता चुका हूँ कि रूस की तरीके ये क्या करना चाहते थे, यहाँ पे भी, ठीक, सशस्त्र विद्रोह करेंगे। अब उस सब के लिए क्या चाहिए, पैसे की जरूरत है। अब इस बिहाफ पे क्या होगा, काकोरी में पहली बार सफल घटना को क्या किया जाएगा, अंजाम दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट है कि ये पहली बार किया गया था और पहली बार में सक्सेस, ओके। अब काकोरी कांड को देखते हैं, ठीक, ये कुछ वहां की पिक्चर्स हैं, ठीक, इस तरीके से क्या किया गया था, ट्रेन को रोका गया और ट्रेन को रोकने के बाद ड्राइवर और जो गार्ड होते हैं उन सभी को वहाँ पे, ठीक है, पेट के बल लिटा दिया गया था और बाकी सारी चीज़ें निकाल ली गई थी, खजाना वगैरह, ठीक। काकोरी कांड पे बात करते हैं। काकोरी कांड कब हुआ है, इसका जो नाम है वो अभी चेंज कर दिया गया है, क्या कर दिया गया है, काकोरी ट्रेन एक्शन, ठीक, तो हम लोग इसे काकोरी ट्रेन एक्शन बोलें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक। कब हुआ है, तो 9 अगस्त 1925 को हुआ है, ठीक। काकोरी क्या है, प्लेस है, हाँ यूपी में ही। 8 down Saharanpur passenger express, sorry passenger express नहीं, 8 डाउन सहारनपुर लखनऊ पैसेंजर ट्रेन पे क्या किया है, डकैती की गई है, ठीक। अब डकैती से क्या होगा, जो सरकारी खजाना है इसे लूट लिया गया है, सफल घटना थी ये, ठीक। हाँ, अब जब ये लूट लिया गया है तो उसी रात, हाँ लूटा गया और जहाँ पे पहले से जो डिसाइड जगह थी वहाँ पे उन सभी चीज़ों को, खजाने को पहुँचा दिया गया है। उसी रात पे क्या हुआ, सारी खबर फैल गई है कि काकोरी में एक बहुत बड़ी घटना हुई है, चोरी हुई है। अब इससे क्या होगा, इससे जितने भी उसमें इन्वॉल्व थे लोग उन सभी के ऊपर केस चलेगा, ठीक। केस में करीब करीब 29 लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, इसमें से 4 को फांसी दे दी जाएगी, ठीक। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कौन से 4 लोग थे, ठीक है, जिनको फांसी दी गई है। एग्जाम में कई बार पूछा गया है, आगे भी पूछे जाने की संभावना है, ठीक। दूसरा, जिनको जेल भेजा गया है उनमें से किसको कौन सी जेल में रखा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो 29 लोगों को क्या किया गया है, गिरफ्तार करके केस चलाया गया है। 4 लोगों को क्या कर दी गई है, इसमें फांसी दे दी गई है। अब देखते हैं कि किसको कहाँ पे रखा गया है। राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा जेल में, रोशन सिंह को इलाहाबाद के नैनी जेल में रखा गया है, राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर में जेल में रखा गया है एंड अशफाक उल्ला खां को कहाँ पे रखा गया है, फैजाबाद जेल में। राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में, रोशन सिंह को कहाँ पे, इलाहाबाद के नैनी में, ठीक। राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर एंड अशफाक उल्ला खां फैजाबाद में, ठीक। ये सारे क्वेश्चन यहाँ से कई बार प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ठीक।
अब आगे बात करते हैं कि ये क्या है, H R A, sorry H S R A, ठीक। हाँ, अभी क्या है, मतलब हम लोग ने एच आर ए देख लिया, काकोरी। अब इसके बाद क्या हुआ, काकोरी की घटना के बाद जो एच आर ए है इसके ज़्यादातर मेंबर या तो गिरफ्तार हो चुके हैं, कुछ को फांसी दे दी गई है, कुछ को उम्र कैद की सज़ा दे दी गई है, कुछ को काला पानी की सज़ा दी गई है। तो इस तरीके से क्या होगा कि जो प्रासंगिकता है ना एच आर ए की, वो अब खत्म सी हो जाती है, क्योंकि लीडर बचे ही नहीं है, ठीक। अब आगे बात करते हैं कि आगे क्या होगा। इसलिए क्या होगा, चंद्रशेखर आजाद इस ग्रुप को दोबारा रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक। इस ग्रुप को क्या करेंगे, दोबारा रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक। तो देखते हैं कि क्या किया है इन्होंने। हाँ, तो 10 सितंबर 1928 को, सितंबर 10 1928 को फिरोज शाह कोटला मैदान में क्या होगा, दिल्ली में एक बैठक बुलाई जाएगी जहां पे इस चीज को फिर से रीऑर्गेनाइज करेंगे। आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, बताना है आपको कि फिरोज शाह कोटला का प्रेजेंट में नाम क्या कर दिया गया है, आपको ये पता करके कमेंट में बताना है। संस्थापक कौन है, चंद्रशेखर आजाद। इन्होंने दोबारा क्या किया है, रीऑर्गेनाइज किया है इसको फिर से। मोटो आई थिंक सेम रहेगा, क्रांतिकारी कार्यवाही द्वारा भारत में साम, हाँ, समाजवादी गणतंत्र राज्य की स्थापना करना। पहले से थोड़ा सा अलग हो गया है, क्या कि पहले जो इसके लीडर थे वो डिसीजन लेते थे, अब इसमें सबकी सहमति से डिसीजन लिए जाएंगे, ठीक। तो अभी इसमें ऐसा कुछ हो गया है। सक्रिय सदस्य भगवती चरण वोहरा, इन पे आगे क्वेश्चन आएगा। विजय कुमार सिन्हा, जयदेव कपूर, शिव वर्मा, भगत सिंह, सुखदेव आदि, ठीक। हाँ, ये जो काकोरी कांड था इसमें सभी लोग पकड़े गए थे, सिर्फ एक थे चंद्रशेखर आजाद, जो हमेशा आजाद रहे हैं, ठीक। मतलब इनका एक फेमस कोट था कि आजाद थे, आजाद हैं, आजाद ही रहेंगे। तो चंद्रशेखर आजाद वो पर्सनैलिटी हैं जिनको ब्रिटिशर्स कभी पकड़ नहीं पाए हैं, ओके। अब बात करते हैं कि <clears throat> काकोरी के बाद, हाँ ये वही सारी चीज़ें कि काकोरी के बाद क्या होगा, एच आर ए की मीटिंग की, की जाएगी और इसका नाम बदल के क्या कर दिया जाएगा, एच एस आर ए कर दिया जाएगा, ठीक। चलिए अब आगे बात करते हैं। हाँ, ये जो एच एस आर ए इसने क्या किया है, इस पे बेसिकली तीन जो प्रमुख घटनाएं होती हैं। पहला क्या होगा, पहला ये कि सैंडर्स की हत्या, मारना था स्कॉट को लेकिन सैंडर्स को मार दिया, असेंबली में बम फेंका जाएगा और लाहौर षड्यंत्र केस, ठीक। ये तीनों घटनाओं पे हम लोग डिटेल से नेक्स्ट वीडियो पे चर्चा करेंगे। आज क्या है, जितना हम लोग ने देखा इस पे, हाँ इसके बाद कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इन पे बात करेंगे और जो इस टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज पे बात करेंगे, ओके। तो पहला ये, बंदी जीवन किस युवा क्रांतिकारी की पुस्तक है, तो बंदी जीवन इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। बंदी जीवन किसका है, तो सचिंद्र सान्याल का है। किस क्रांतिकारी की मृत्यु चौसठ दिन की भूख हड़ताल पे हुई है। इसके बारे में जब हम लोग लाहौर षड्यंत्र केस पढ़ रहे होंगे वहां पे हम लोग इसकी डिटेल में चर्चा करेंगे कि इन्होंने क्यों भूख हड़ताल की है, ठीक, और किस वजह से इनकी डेथ हुई है। ओके, किसका कथन है कि भगत सिंह जिंदाबाद और इनकलाब जिंदाबाद दोनों का जो अर्थ है वो एक ही है? तो ये कहा है सुभाष चंद्र बोस ने। मतलब भगत सिंह जिंदाबाद, ठीक, या सुभाष चंद्र बोस सॉरी इनकलाब जिंदाबाद, दोनों का अर्थ किस क्या है? एक ही है। कहा किसने? सुभाष चंद्र बोस ने। ओके, हाँ, सुभाष चंद्र बोस का जो बर्थ है वो ट्वेंटी थर्ड जैन को होता है, ठीक। आपको बताना है कि तेईस जनवरी को हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं। ओके, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब आगे बात करते हैं, फांसी से पूर्व किस क्रांतिकारी ने दूध पीने से मना कर दिया था? तो ये कौन है? ये राम प्रसाद बिस्मिल हैं, और इन्होंने क्या कहा था कि अब मैं केवल अपनी माँ का दूध पीऊंगा। द फिलोसफी ऑफ बम काफी पूछा गया है, अच्छा क्वेश्चन है। इन्होंने इस पे बम के बारे में बहुत सारी चीजें डिटेल पे लिखी हुई हैं। किसका है? भगवती चरण वोहरा का है, ठीक। भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव को किस केस में फांसी दी गई है? तो इनको अरेस्ट किया गया था, ठीक, सैंडर्स की हत्या की वजह से, लेकिन फांसी किस लिए दी गई है? लाहौर षड्यंत्र केस पे। ओके, और फांसी दी किसने है, कौन से जज ने? तो जेसी हिल्टन ने फांसी दी है, फांसी की सजा सुनाई है। ओके, हाँ, ये अगला क्वेश्चन वही है, फांसी की सजा किसने सुनाई है? तो जेसी हिल्टन ने। वाई I am atheist, मैं नास्तिक क्यों हूँ, ठीक, ये बुक किसकी है? तो ये बुक है सरदार भगत सिंह की। ओके, तो ये रहा है आज का सेशन, ठीक। अभी एमसीक्यूज है, एमसीक्यूज पे बात करते हैं। हाँ, निम्नलिखित में से क्रांतिकारी को जीवन के अंत में, ठीक है, मतलब एक तरफ उनके नाम है और ये उनके बारे में कुछ डिटेल है, मैच करना है, ठीक। जतिन दास, जतिन दास ने भूख हड़ताल की थी, ठीक, और भगत सिंह को हमें पता है कि फांसी दी गई थी, ठीक। चंद्रशेखर आजाद, ये जब वो आमना सामना हुआ था इनका पुलिस से, ठीक, तो वहां पे मारे गए थे, ठीक है, इन्होंने मतलब खुद को गोली मार ली थी, ब्रिटिशर्स के हाथ से ये नहीं मरना चाहते थे, सही, ठीक। अब बचा ये ऑप्शन यहाँ पे, तो इस हिसाब से जो मैच हो रहा है मिला लीजिए। ए का सेकंड एंड बी का थर्ड, ए का सेकंड मतलब ये एंड बी का, बी किधर है भाई, अरे ये बी का दो, बी का थर्ड, ठीक। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक। ओके, चलिए, तो ये इस तरीके के क्वेश्चन पीसीएस और एसएससी सभी में पूछे जाते हैं, ठीक। ये उसका इंग्लिश वर्जन, किसी को इंग्लिश में देखना हो तो देख लीजिएगा, आंसर अभी भी सेम रहेगा। हम्म, निम्नलिखित में से किस में, हाँ, किस कारागार में राम प्रसाद बिस्मिल को रखा गया था? तो अभी हम लोग ने पढ़ा है राम प्रसाद बिस्मिल को कहाँ रखा गया है, गोरखपुर में। ओके, हाँ, किसने कहा था आलोचना स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं? अच्छा क्वेश्चन है कि आलोचना और स्वतंत्र चिंतन ये किसकी, मतलब जो क्रांतिकारी है उसकी दो विशेषताएं हैं, किसने कहा है? तो ये जो कोट है the legend of Bhagat Singh, Bhagat Singh का है। ओके, आगे बात करते हैं। सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने के फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? हाँ, जब क्या कहते हैं कि आयोग थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन बनाने की कोशिश करता है तो ऐसे ही ऊटपटांग क्वेश्चन आते हैं, ठीक, कि पूछ लिया जाएगा। जो भगत सिंह है इनका जो बॉर्न है वो 28 सितंबर 1907 पे हुआ है, ठीक, और जो असेंबली में बम कांड फेंक किया हुआ है वो 8 अप्रैल 1929 को हुआ है। तो अगर यहाँ से देख लें तो समझ में आ रहा है कि कितना, लगभग कुछ 21-22 साल, ओके, मतलब 21 से तो ज़्यादा है। अब अगर आपको नहीं पता तो 25 से थोड़ा सा ज़्यादा, तो 25 वाला तो ऑप्शन गलत हो गया, 25 साल तो वो बेचारे जिए ही नहीं थे, और ये 25 साल वाला भी गलत हो गया, ठीक, ओके, 25 और 25 से ज़्यादा ये गलत हो गया क्योंकि 25 साल तो वो जिए ही नहीं थे, 1931 में फांसी हो गई थी, ओके, जीरो सात से कैलकुलेट करेंगे तो शायद 24 साल ही लगभग हो रहे होंगे। अब कित तो बचा गया 21 साल तो हो नहीं रहा है, ठीक है, तो बचा ऑप्शन क्या, 21 साल से थोड़ा सा ज़्यादा। बीपीएससी 2018 में पूछा गया है क्वेश्चन, ओके, तो इस क्वेश्चन को देख के हम लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आयोग कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, उम्र, ठीक, सब कुछ। हाँ, Hindustan socialist socialist republican association की स्थापना, ठीक, एच एस आर ए, तो एच एस आर ए की स्थापना 1928 में होती है, जबकि एच आर ए की स्थापना 1924 में होती है। तो इसका राइट आंसर 1928, 2016 UP Uttarakhand PCS, okay. तो एच आर ए जो कि 1924 में बना है और एच एस आर ए कब बना है, 1928 को। हम्म, क्या है, Who among the following threw a bomb in the Central Assembly on 8 April 1929 to listen the government? ठीक है, किसने फेंका था? तो भैया ये फेंका था भगत सिंह ने, एंड भगत सिंह के साथ कौन थे? बटुकेश्वर दत्त थे, ठीक। अच्छा क्वेश्चन है कि असेंबली में बम कब फेंका गया है, तो 8 अप्रैल 1929 को फेंका गया है, और किसने किसने फेंका है, तो ये फेंका है भगत सिंह ने एंड बटुकेश्वर दत्त ने। तो first and fourth, first and fourth D ए बी, ये देखो गिनती कितनी अच्छी, ए बी सी डी, तो ए बी इसे सी और इसे डी कर लीजिएगा, राइट आंसर वन एंड फोर। ओके चलिए, तो ये आज का सेशन था। हाँ, नेक्स्ट पे हम लोग क्या बात करेंगे, जो लाहौर षड्यंत्र केस है, ठीक, असेंबली में बम जो फेंका गया इस पे, एंड सैंडर्स की हत्या, इन सभी चीज़ों पे हम लोग नेक्स्ट क्लास में बात करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे, तब तक के लिए थैंक यू।